हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? तो आज मैं लेके आई हूँ आप सभी के लिए एक special recipe जिसका नाम है LaungLata. LaungLata बनारस में बहुत ही फेमस है, आपने ज़रूर खाई होगी। तो चलिए बनाते हैं इसे बिल्कुल आसान तरीके से। एक गहरे तले का बोल ले लेंगे हम और इसमें हम डाल देंगे एक कप Maida. अब इसमें डाल देंगे हम वन फोर्थ कप घी। अब इसे अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। अच्छे से इसको मिक्स कर लेना है और जब ये मुट्ठी में बंधने लगे तब इसे थोड़ा थोड़ा पानी डाल के हमको टाइट डो बना लेना है। पानी बहुत ज़्यादा नहीं डालना है थोड़ा थोड़ा करके ही पानी डालना है और पानी रूम टेम्परेचर पे ही होगा और इसे बहुत ज़्यादा गूँथना नहीं है, नीड नहीं करना है इसे। अब इसे ढककर रख देंगे हम साइड में लगभग 20 मिनट के लिए। तब तक हम अपनी स्टफिंग तैयार कर लेते हैं। उसके लिए हमने एक पैन को चढ़ा दिया है गैस पर और उसमें हम डाल देंगे मावा। इसको अच्छे से हमें भून लेना है जब तक ये ब्राउन कलर का ना हो जाए। देख सकते हैं थोड़ा सा गीला हो रहा है। अभी ये धीरे धीरे आप चलाते रहेंगे इसे और ये थोड़ा सूख जाएगा। इसका कलर अब ब्राउन होने लगा है। थोड़ी देर और इसे ऐसे ही चलाते रहेंगे। गैस के फ्लेम को आपको मीडियम टू स्लो ही रखना है। मावा अच्छे से सूख चुका है। अब हम कर देंगे गैस की फ्लेम को ऑफ और थोड़ा सा इसे चला देंगे और इसे ठंडा कर लेंगे हम। मावा निकाल लेंगे हम एक कटोरी में। अब इसमें हम डाल देंगे लगभग one fourth cup powder sugar, थोड़े से कुटे हुए Dry fruits और इन सभी को अच्छे से हाथों से मिला लेंगे हम। ऊपर से अब हम डाल देंगे इसमें कुटी हुई इलायची, इसे भी मिक्स कर लेंगे।
अब हमने जो डो तैयार करके रखा था, अच्छे से सेट हो चुका है। अब इसे थोड़ा सा हम नीट कर लेंगे हाथों से। अब इसकी छोटी छोटी हम लोइयाँ तोड़ लेंगे। मैं आपको दो तीन तरीके से बताऊंगी पूड़ियाँ बेलना। आपको जो पसंद आए आप उस तरीके से बना सकते हैं। छोटी छोटी लोइयाँ तोड़ ली है मैंने। अब इसे हम बेल लेंगे। बहुत बड़ा नहीं बेलना है हमको, बस इतने ही साइज़ का हमें बेल लेनी है पूड़ियाँ। और अब दूसरा तरीका है, बड़ी लोई लेंगे, अच्छे से हाथों से इसे चिकना कर लेंगे। अब इसे भी हम बेल लेंगे, थोड़ा मोटा ही बेलना है इसे। अब इसे हम किसी भी लिड या जो कटर हो आपके पास गोल, उससे काट लेंगे। इससे आपकी पूरियाँ गोल बनेंगी। अगर आपके पास कटर ना हो तो आप ढक्कन से भी काट सकते हैं। अब एक एक पूरियाँ ले लेंगे हम और उसके बीच में हम अपना मावे वाला स्टफिंग रख देंगे और चारों तरफ से इसे बंद कर देंगे। चारों तरफ से फोल्ड कर लिया है हमने। अब इसे हम लौंग की मदद से लॉक कर देंगे ताकि ये तलते वक्त खुले नहीं। ऐसे ही सारी LaungLata हमें बना लेनी है। अब हम चढ़ा देंगे कढ़ाई और उसमें हम डाल देंगे तेल। तेल गरम हो चुका है। अब इसमें हम डाल देंगे एक एक करके। हल्का ब्राउन होने तक इसे हमें फ्राई कर लेना है। यहाँ पर भी आपको गैस की फ्लेम मीडियम टू स्लो ही रखनी है। ऐसे ही आपको सारी LaungLata धीरे धीरे करके निकाल लेनी है और इसे ठंडा कर लेना है।
सारी LaungLata फ्राई हो चुकी हैं। अब हम बना लेते हैं चाशनी। ले लेंगे हम हाफ कप चीनी, इसमें डाल देंगे हम हाफ कप पानी। एक उबाल आने तक इसे हम पका लेंगे। हमको यहाँ पे एक तार की चाशनी नहीं बनानी है। उंगली से आप चेक करके देख सकते हैं। अगर हाथों में थोड़ा चिपचिपा लग रहा है तो आप गैस की फ्लेम को उसी वक्त ऑफ कर सकते हैं। अब इसे भी हम ठंडा कर लेंगे। अब हम एक एक करके LaungLata इसमें डाल देंगे और इसे लगभग दो से तीन मिनट के लिए आपको रखना है। उसके बाद आप निकाल कर एक प्लेट में रख लेंगे LaungLata को। बिल्कुल रेडी हो चुका है हमारा LaungLata। इस होली में आप इसे ज़रूर बनाकर खाएं। रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी में, तब तक के लिए thank you guys, bye bye.